हाथ पर कलावा बांधने का क्या है महत्व, कैसे शुरू हुई यह परंपरा, आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। देवी और सज्जनों, आप सभी को मेरा प्रणाम। जय श्री राम, जय माता दी, जय बजरंगबली, राधे राधे, हर हर महादेव। आप सभी श्री गोपाल सेवा समिति YouTube चैनल पर नए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें, जिससे कि वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंच सके। आइए जानते हैं हाथ पर कलावा बांधने का क्या है महत्व। हिंदू धर्म में किसी भी शुभ कार्य या तीज त्योहार के समय कलावा या मौली बांधने का विशेष महत्व होता है। कोई पूजा अनुष्ठान सबसे पहले हाथ पर कलावा बांध से बांधने से ही शुरू होती है। लेकिन क्या आपके दिमाग में कभी ख्याल आया है कि आखिर मौली या कलावा हाथ पर क्यों बांधा जाता है, इस परंपरा का क्या महत्व है और इसकी शुरुआत कैसे हुई? शायद आपने पहले कभी ये बातें न सोची हों, लेकिन आज मैं आपको बता रही हूँ कि आखिर क्यों हाथ पर कलावा बांधा जाता है, इसका क्या महत्व है और कैसे यह परंपरा शुरू हुई। मौली का शाब्दिक अर्थ होता है सबसे ऊपर, और इसे कलाई पर बांधने की वजह से कलावा भी कहा जाता है। कहते हैं कि मौली का वैदिक नाम उपमणिबंध है और इसका तात्पर्य है सिर से भी होता है। इसका तात्पर्य सिर से भी होता है। भगवान शिव के सिर पर चंद्रमा सुसज्जित है, इसलिए उन्हें चंद्रमौली भी कहा जाता है। मौली या कलावे को मुख्यतः तीन रंगों के कच्चे सूती धागे से बनाया जाता है, जिनमें लाल, पीला और हरा रंग शामिल है। कभी-कभी यह पांच रंगों से भी बना होता है और नीले व सफ़ेद धागे का भी प्रयोग किया जाता है। तीन धागों से अभिप्राय tridev तो पांच धागों से अभिप्राय पंचदेव से है। कहा जाता है कि हाथ में मौली या कलावा बांधने से tridev ब्रह्मा, विष्णु और महेश व तीनों देवियां लक्ष्मी, गौरी या सरस्वती की कृपा प्राप्त होती है। ब्रह्मा से कीर्ति, विष्णु भगवान से बल और शिव के शिव जी से मनुष्य के दुर्गुणों का नाश करते हैं। हाथ पर मौली या कलावा बांधने के बारे में कई लोक कथाएं प्रचलित हैं। कलावे को रक्षा सूत्र के रूप में हाथ पर बांधा जाता है।
कहते हैं कि प्राचीन समय में बत्रासुर नामक एक राक्षस हुआ करता था, जिसके आतंक से पृथ्वी को मुक्ति दिलाने के लिए देवताओं ने उससे युद्ध किया। बताया जाता है कि देवराज इंद्र जब इस राक्षस से युद्ध के लिए जा रहे थे तो उनकी पत्नी इंद्राणी ने उनकी दाहिनी भुजा पर कलावा या रक्षा सूत्र बांधकर त्रिदेवों और माँ आदिशक्ति से उनकी रक्षा की प्रार्थना की, जिसके बाद इंद्र बत्रासुर को मारकर विजयी हुए। तब से ही मौली बांधने की परंपरा चली आ रही है। इसके अलावा एक मान्यता यह भी है कि राजा बलि को अमरता का वरदान देने के लिए भगवान विष्णु ने उनके दाहिने हाथ पर कलावा बांधा था। शास्त्रों के नियमों के अनुसार पुरुष और अविवाहित स्त्री दाएं हाथ में और विवाहित स्त्री बाएं हाथ में कलावा बंधवाती हैं। जब भी कोई पंडित या शास्त्री आपके हाथ में कलावा बांधे तो उस हाथ की मुट्ठी बंद और दूसरा हाथ हमेशा सिर के पीछे होना चाहिए और कलावे को हमेशा पाँच या सात बार घुमाकर हाथ में बांधना चाहिए। वही अगर आपके हाथ में बंधा कलावा पुराना हो गया है और आप इसे उतारना चाहते हैं तो ध्यान रहे कि पुराने कलावे को हमेशा मंगलवार या शनिवार के दिन ही हाथ से उतारें और इसे उतार कर फेंकना नहीं चाहिए, बल्कि इसे आप पीपल के पेड़ के नीचे रख दें। आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर आते हैं ऐसी ही एक धार्मिक वीडियो के साथ। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।